Hello friends, welcome to our channel crypto with Vishal. Bitcoin finally 42,000 के लेवल को टच करके नीचे की तरफ आया है। ऑलरेडी चार्ट्स मैंने शेयर कर दिए हुए टेलीग्राम चैनल पे, जिसको आप टेलीग्राम चैनल पे जाके देख सकते हैं। bitcoin ने एक और बड़ा काम किया आज, वो ये करा कि टेस्ला को उसने ब्रेक करा, तोड़ा नहीं। मार्केट कैप वाइज जो है वो टेस्ला के ऊपर यहाँ पे आ गया हुआ है। ट्विटर पे मैंने शेयर कर दिया था, टाइपो मिस्टेक से टेस्ला की जगह मैंने गोल्ड लिख दिया था, इसलिए पोस्ट को ही डिलीट कर दिया। तो अगला नंबर फेसबुक का होगा बहुत ही जल्दी, नाइन्थ पोजीशन पे हम लोग आ जाएंगे और उम्मीद है 2025 तक एप्पल के ऊपर यानी कि सेकंड पोजीशन पे जो है bitcoin होगा। खैर फर्स्ट पोजीशन पे आने में भी टाइम लगेगा, पर हाँ 2025 तक सेकंड पोजीशन पे bitcoin यहाँ पे आ चुका होगा। एक और इंपॉर्टेंट चीज बात करनी जरूरी है, वो ये है कि bitcoin ने पिछले एक साल में 148% का रिटर्न दिया है। crypto मार्केट बहुत वॉलेटाइल है, उसके बाद 148% का यहाँ पे रिटर्न दिया। एक और चीज भी है, सेंसेक्स भी अपने ऑल टाइम हाई पे चल रहा है, तो मुझे लगा ऐसी एक बार देखा जाए एक साल में कितना परसेंट चेंज हुआ सेंसेक्स का, 9.6% चेंज हुआ। ओके, इंटरेस्टिंग है ये भी। चलो bitcoin के बारे में हमने बहुत अच्छी बात कर ली। और अगर आप इंडिया में रहते हो यार और भाई bitcoin ऊपर की तरफ जा रहा है और गवर्नमेंट की तरफ से कुछ अपडेट ना आए तो फिर मजा कहाँ आएगा। यहाँ पे वही चीज आज देखने को मिली है, सब कुछ पॉजिटिव चल रहा है। बुल रन के बारे में बातें हो रही हैं, ईटीएफ के बारे में बातें हो रही है, blackrock जैसे जो इंस्टीट्यूशन है वो यहाँ पे आ रहे हैं, इन्वेस्ट कर रहे हैं, bitcoin को एक लाख डॉलर पे ले जाने की बात हो रही है। दूसरी तरफ इंडिया में कुछ अलग तरीके की बातें हो रही हैं और वो भी बड़ा इंटरेस्टिंग है, आज क्यों हो रही है यहाँ पे, जिसका आंसर आप लोग मुझे दीजिएगा कि क्या लगता है आज के दिन में जब bitcoin पंप कर रहा है तो फिर आज ही ये चीज क्यों आई निकल के, क्या क्वेश्चन है वो मैं आप लोगों को बताता हूं। तो लोकसभा में ये पूछा गया हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर है उनसे, चार क्वेश्चन पूछे गए, तीन के आंसर एक साथ दिया गया और एक का जो आंसर था वो अलग दिया गया। वो पहला ये था, और सिंपल टर्म्स में आपको समझाने की कोशिश करता हूं, जो EXCHANGES हैं उसमें से वो एएमएल और सीएफटी गाइडलाइन को फॉलो करते हैं नहीं करते, जो जो करते हैं उनकी लिस्ट हमें निकाल के दे दो। तो ये बोला गया जी बिल्कुल करते हैं, जो उनकी लिस्ट है वो यहाँ पे ये है, जिसमें कॉइन डीसीएक्स है, यूनो कॉइन है, ऑन रैंप है, बिट बीएनएस है, ज़ेबपे है, कॉइन स्विच है और भी सन crypto, बहुत सारे EXCHANGES हैं यहाँ पे। चलो जी खत्म हो गई बात। अच्छा ये एएमएल जो है ना, ये बेसिकली एंटी मनी लॉन्ड्रिंग है, यही वो और सीएफटी, ये वही चीजें हैं जिसकी वजह से आप फॉरेन EXCHANGES से दूसरे EXCHANGES में फंड मूव नहीं कर पाते। इन्हीं चीजों की वजह से ऑप्शन उन्होंने बहुत छुपा के रखे हुए ऑप्शन है EXCHANGES में, इंडियन EXCHANGES में ये ऑप्शन है आप फंड को ट्रांसफर करने के, लेकिन वो ऐसी जगह पे रखे हुए हैं, ऐसी सेटिंग पे रखे हुए हैं और वो एडिशनल डॉक्यूमेंट्स आपको देने पड़ते हैं कि वो हमें नॉर्मली मिलते ही नहीं, और वो एएमएल और सीएफटी की वजह से चाहते भी नहीं कोई ये करे। सेकंड क्वेश्चन ये था कि जो EXCHANGES इंडिया के बाहर रजिस्टर्ड है, जैसे कि binance या फिर कुकॉइन या फिर MEXC, क्या उन पे भी ये चीजें रूल लागू होते हैं? अगर होते हैं उनकी डिटेल दो, और अगर नहीं होते तो फिर भाई क्या है इसका, क्या करेंगे? तो आंसर ये मिला कि भाई देखिए उन EXCHANGES पे भी रूल फॉलो होने चाहिए जो इंडिया से बाहर रजिस्टर्ड है।
टीडीएस काटना चाहिए, टैक्स से रिलेटेड जो चीजें हैं वो होनी चाहिए, उनके लिए भी ये सब लागू है अगर इंडिया में आपको काम करना है तो। अगर नहीं करेंगे तो आप उनके अगेंस्ट में जो हमें यहाँ पे कार्रवाई कर सकते हैं। क्या बायबिट पे जब आप ट्रेड करते हो वहां पे टीडीएस कटता है? क्या एमईएक्सी पे जब ट्रेड होता है वहां पे टीडीएस कटता है? नहीं कटता है। तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है उनके अगेंस्ट हम इंक्वायरी कर सकते हैं। अगेन जो मैंने शुरू में क्वेश्चन आपको पूछा था, आज ही ये कहानी क्यों निकल गई है, ये सबसे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। तो पूरी जो डॉक्यूमेंट मैंने आपको दिखाया है ना, उसकी समरी ये है कि जो बाहर के EXCHANGES हैं जो इंडिया में रजिस्टर्ड नहीं है, वो अगर रूल्स को फॉलो नहीं करेंगे तो हम उसके अगेंस्ट में इंक्वायरी यहाँ पे, कार्यवाही बेसिकली यहाँ पे कर सकते हैं। ये उस डॉक्यूमेंट के अंदर बताने की कोशिश करेंगे। अब ये आज इसलिए आया कि ऐसा ना हो कि यहां से फंड निकल के जब इतना प्रॉफिट है, इधर का उल्टा बोल दिया मैंने, इधर का फंड निकल के कहीं इधर ना आ जाए, क्योंकि अगर इस सेक्शन में इन्वेस्टमेंट होगा तो प्रॉफिट इंडिया में ही रहेगा, एक तरीके से गवर्नमेंट को भी मिलेगा, और यहां पे अगर कुछ इन्वेस्टमेंट होगा तो उससे कुछ मिलता तो है नहीं ज्यादातर। भाई जितना ट्रेडिंग हो रहा है उस हिसाब से अगर आप यहाँ पे टीडीएस या फिर टैक्स देखोगे वो तो आ नहीं रहा है, क्योंकि अगर आपने नॉन केवाईसी एक्सचेंज पे ट्रेड कर रहे हो तो उससे तो कोई कुछ कर नहीं सकता यहाँ पे। तो ये बड़ा मुझे इंटरेस्टिंग लगा कि आज जब ये भी ऑल टाइम हाई की तरफ चल रहा है, इसने भी अपना भाई ऑल टाइम हाई लगाया है इस साल का, तो बोल सकते हैं ना, तो वो टाइम पे ये अपडेट यहाँ पे क्यों निकल के आया है। तो इन डॉक्यूमेंट के अकॉर्डिंग अगर हम लोग देखें तो आने वाले टाइम में हो सकता है कि जो EXCHANGES ये रूल को फॉलो नहीं करते हैं, एज ऑफ now कोई फॉरेन EXCHANGES को फॉलो नहीं कर रहा है, तो उनके अगेंस्ट में यहाँ पे कुछ एक्शन लिया जा सकता है। और मेरे ख्याल से अगर उनको फोर्स कर दिया गया नहीं आपको तो टीडीएस काटना ही है, आपको तो सारे रूल्स फॉलो करने ही करने हैं, नहीं कर किया तो हम नहीं चलने देंगे, तो इंडिया इतना बड़ा मार्केट EXCHANGES के लिए, क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, टॉप थ्री लेवल पे आप बोल सकते हैं, एक्चुअल में टॉप वन पे ही बोल सकते हैं, पर फिर भी मैं थोड़ा सा बफर लेके टॉप थ्री वर्ड में बोल रहा हूँ, कंट्री में इंडिया आता है तो उन EXCHANGES को रूल फॉलो करने पड़ेंगे यहाँ पे। तो ये चाह रहे हैं कि उनसे रूल फॉलो कराया जाए, जिससे अगर लोग सोच रहे हैं, क्योंकि भाई मार्केट जब यहाँ से रिवर्सल लिया, हम लोग बात कर रहे हैं ईटीएफ अप्रूवल की, हाविंग की, ऐसा तो है नहीं, हम बहुत जानकार लोग हैं और जो ये डॉक्यूमेंट में क्वेश्चन पूछ रहे हैं, जिन्होंने डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करे उन्हें नहीं पता, उन्हें पता है मार्केट ऑल टाइम हाई लेगा जब अपना एक लाख डॉलर पे जाएगा, नए इन्वेस्टर आएंगे। कौन नए आएंगे आज की डेट में जो आपको बोलते थे अभी तक, अरे crypto ये crypto वो, कई लोग मुझे मिलते हैं बोले अरे cryptocurrency तो बंद हो गई इंडिया में, वो तो कहीं चलती नहीं है, उसका तो ट्रेंड था खत्म हो गया। उनको पता ही नहीं है भाई ट्रेंड तो अभी चालू ही नहीं हुआ, अभी तो ईटीएफ जैसी चीज़ें आई नहीं है। वो अब थोड़े दिन बाद आएंगे आपके पास, छः महीने बाद, जब वो आपको पूछेंगे अरे यार cryptocurrency में इन्वेस्ट कैसे करते हैं, हमें तरीका बताओ उसका, कहाँ से खरीदना है, ये एक्सचेंज अच्छा है कि वो एक्सचेंज अच्छा है, तब आप समझ लेना जो मार्केट है ना अब वो उल्टी तरफ यहाँ पे जाने वाला है। तो गवर्नमेंट को ही पता है ये सब चीज़ें आने वाली हैं, तो उससे पहले ही थोड़ा माहौल जो है यहाँ पे बना के रखा जाए। और इंडियन गवर्नमेंट ने माहौल बनाना स्टार्ट किया, मार्केट उधर से पंप होना स्टार्ट हो गया। तो मेरे हिसाब से ये चीज़ों को करने से अच्छा रूल्स बनाएं या प्रॉपर, ना किस तरीके की चीज़ें कर दें कि हाँ हम इनके अगेंस्ट एक्शन लेंगे, उनके अगेंस्ट एक्शन लेंगे। चीज़ों को पहले जो रूल्स हैं उनको क्लियर करें, क्योंकि आज तक रूल्स खुद ही हमारे सामने क्लियर नहीं है। इतनी सारी चीज़ें हैं आपके पास कि वो चीज़ें क्लियर ही नहीं है, तो जब तक वो चीज़ें ही क्लियर नहीं होंगी तो रूल्स कहाँ से लगेंगे। अगर आपको टैक्स भी भरना है, आप सीए के पास भी जाते हैं ना crypto के केस में, उसका भी जो दिमाग है वो घूम चुका होता है, उसको भी हंड्रेड परसेंट रूल क्लियर नहीं होते हैं। जब उनको क्लियर नहीं है तो कहाँ से चीज़ें होंगी। तो ये मेरे ख्याल से पहले इसको सॉर्ट करना चाहिए, इसके बाद सारी चीज़ें जो है सामने आनी चाहिए। आप लोगों का क्या ओपिनियन है आज के दिन में क्यों ये डॉक्यूमेंट आया, ज़रूर मुझे एक बार कमेंट बॉक्स में बताइएगा। bitcoin का हाल क्या चल रहा है इसको हम लोग किसी दूसरे वीडियो में यहाँ पे कवर करेंगे। चार्ट मैंने ऑलरेडी टेलीग्राम पे शेयर कर दिया। वीडियो पसंद आया इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं, फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you friends.